देश के सबसे प्रतिष्ठित इंजीनियरिंग संस्थानों में छात्रों की आत्महत्या पर सरकार ने कई कदम उठाने का ऐलान किया है। भुवनेश्वर में IIT काउंसिल की बैठक में शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने सभी आईआईटीज में काउंसलर्स भी नियुक्त करने को कहा है। पेश एक रिपोर्ट।
बीते दिनों आईआईटी बॉम्बे में एक दलित छात्र दर्शन सोलंकी की खुदकुशी के मामले ने इस बात की ओर ध्यान खींचा कि हमारे सबसे एलीट परिसर कुछ बच्चों के भीतर जानलेवा तनाव पैदा कर रहे हैं। बीते साल आईआईटीज के 16 छात्रों ने आत्महत्या की और इस साल अब तक छह मामले सामने आ चुके हैं। मंगलवार भुवनेश्वर में देर शाम तक आईआईटीज काउंसिल की बैठक में भी छात्रों में बढ़ रहे मानसिक दबाव पर शिक्षा मंत्री ने सभी आईआईटी से एक विस्तृत रिपोर्ट देने को कहा है।
भेदभाव ना हो, डिस्क्रिमिनेशन ना हो, इसके ऊपर आज हम सब चिंतित हैं। ये एक सामाजिक चुनौती है। इस चुनौती को उसके लिए आज की कई प्रकार के विषय की चर्चा हुई और मैं उसके लिए इतना ही नम्रता के साथ कहूँगा, उस इंस्टीट्यूट में जो गार्डियन के रूप में उस संस्था की अंदर काम करने वाले फैकल्टी है, डीन्स हैं, डायरेक्टर्स हैं, इन सभी के दायित्व बनती है और हम सभी के दायित्व बनता है उनको देखभाल करना।
हालाँकि दिल्ली आईआईटी जैसे संस्थानों में पहले से ही काउंसलिंग बोर्ड बना हुआ है, जो छात्रों की समय-समय पर काउंसलिंग करता है। लेकिन IIT काउंसिल के बोर्ड में कहा गया है कि कैंपस में भेदभाव जैसे मामले न हों, अगर सामने आए तो उस पर तुरंत कार्रवाई हो। आईआईटी में छात्रों और शिक्षकों का अनुपात 10-1 पर रखने पर भी सहमति बनी है। लेकिन सबसे ज्यादा चर्चा आईआईटीज के पोस्ट ग्रेजुएशन में बढ़ रहे ड्रॉप आउट और छात्रों में बढ़ रही मानसिक परेशानियों पर हुई। इसी के चलते दिल्ली आईआईटी ने मानसिक तौर पर परेशान छात्रों को 24 घंटे काउंसलिंग देने की सुविधा भी दी है।
Way I actually counsel parents towards uh, accepting and helping our students with mental health issues is that if I have a broken bone, for sure you will basically ask me not to run a race because you can see my broken bone.
हम लोग अभिभावकों को समझा रहे हैं कि वो छात्रों की मनःस्थिति को समझें और मदद करें। यदि हमारी हड्डी टूटी है तो हमें रेस में नहीं उतरना चाहिए, लेकिन यदि आपकी मानसिक स्थिति ठीक नहीं है और आप इसे देख भी नहीं रहे हैं तो मैं आपकी मदद नहीं कर सकता हूँ।
But if I have a mental health issue, since you can't see it, we are not able to appreciate it.
देश में हर साल एक लाख पैंतीस हजार लोग मानसिक परेशानियों से जूझते अपनी जान गंवाते हैं। इसी के चलते ये सवाल सिर्फ आईआईटी का नहीं है, बल्कि समाज को भी चिंता में डालने वाला है। नई दिल्ली से वेदांत के साथ रवीश रंजन शुक्ला, NDTV India.